नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे तीसरे भाव में सूर्य। kundli का ये तीसरा भाव होता है, इसमें सूर्य कैसा रिजल्ट देंगे, पराक्रम भाव के अंदर सूर्य देव कैसा रिजल्ट देंगे। तो देखिए, कुछ सरलता से कुछ आपको ऐसे प्रिडिक्शन, ऐसे सूत्र बता रहा हूं, वो हर kundli के अंदर शत प्रतिशत आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए, सूर्य जो होता है गवर्नमेंट का कारक है, पिता का कारक है, स्वाभिमान का कारक है, पद प्रतिष्ठा का कारक है, समृद्ध का कारक है, और ग्रहों के अंदर उनको राजा माना गया है, ईगो के कारक है, कॉन्फिडेंस के कारक है। और जो तीसरा भाव होता है पराक्रम का होता है, छोटे भाई बहन का होता है, भागदौड़, छोटी ट्रेवलिंग का होता है। अब देखिए, सूर्य अगर यहां पे बैठ गए तो कैसा प्रभाव देंगे। देखिए, समझ लीजिए, अगर सूर्य यहां पे बैठ गए तो आपको दो चीजें देखनी होगी। एक, इस भाव के स्वामी, इसका मतलब यह है कि सपोज करो अगर यहां पे चार लिखा है तो जो चार का मतलब कर्क राशि, तो कर्क राशि के स्वामी क्या कौन हुए? चंद्रमा। तो kundli के अंदर चंद्रमा का प्लेसमेंट कैसा है, अगर वो बली हुए तो सूर्य यहाँ पे और भी अच्छे रिजल्ट देंगे। इस भाव से रिलेटेड सूर्य देव बहुत ज्यादा अच्छे रिजल्ट देंगे। दूसरा एक कंडीशन तो इस भाव के स्वामी, दूसरा ये जो तीसरा भाव होता है ये पराक्रम का भाव होता है। और पराक्रम जानने के लिए, और ये छोटे भाई बहनों का भाव माना जाता है। पराक्रम और छोटे भाई बहनों के लिए मंगल को समझना जरूरी होता है। तो kundli के अंदर अगर मंगल का प्लेसमेंट अच्छा हुआ तो इस भाव से रिलेटेड सूर्यदेव को अच्छे फल मिलेंगे। और अगर जो तीसरे भाव की जो स्वामी है वो और मंगलदेव अगर kundli के अंदर अच्छे नहीं हुए तो फिर इस भाव से रिलेटेड सूर्यदेव गलत परिणाम देंगे। मंगल और इस भाव के स्वामी जो हैं उन दोनों में से एक तो प्रबल अच्छा होना चाहिए। यहां पे बैठ के सूर्यदेव जातक को अति पराक्रम बनाते हैं, पराक्रमी बनाते हैं, साहसी बनाते हैं। सूर्य यहां पे बैठ के देखा गया जो जातक को दौलत सुख देते हैं, मेहनत करके खाने वाला होता है जातक। ऐसे जातक की लंबी उम्र होती है। मानसिक संतुलन बहुत अच्छा, यानी दिमाग जातक का बहुत अच्छा। और सातवीं दृष्टि जारी है जहां पर भाग्य भाव माना गया है, तो जातक भाग्यशाली होता है। कब? जब तीसरे भाव के स्वामी और मंगलदेव kundli के अच्छे अच्छे हो तो जातक को भाग्य का बहुत अच्छा साथ मिलता है, क्योंकि जहां उनके दृष्टि जारी है वहां पे सूर्य कारक होते हैं। तो ऐसे में जातक को पैतृक संपत्ति, पिता का सुख और भाग्य, तीनों चीज बहुत अच्छा फायदा देती है। हालांकि सूर्य यहां पे बैठ के थोड़ा संघर्ष जरूर देते हैं जातक को।
जातक मित्रों और पड़ोसियों मित्रों और पड़ोसियों पे हमेशा डोमिनेट करने वाला होगा। एक मैं आपको और चीज बता दूं, अगर सूर्य यहां पे है और मंगल भी यहां पे है तो जातक स्पोर्ट की फील्ड में होगा। एक बहुत अच्छा स्पोर्ट पर्सन देखा गया है। दोबारा मंगल और सूर्य दोनों यहाँ पे युति बना के रखे हैं तो समझ लीजिए आंख बंद करके कि जातक स्पोर्ट के फील्ड में बहुत अच्छा होगा। दूसरा, सूर्य के साथ में यहाँ पे शुक्र हुआ और मंगल भी हुए, या मंगल किसी तरह से इस भाव में दृष्टि देते हुए मिले, या फिर सूर्य और शुक्र हुए, तो जातक मीडिया के क्षेत्र में यानी फिल्म इंडस्ट्रीज में बहुत अच्छा होगा। उसमें कला का, संगीत का, नाटक का ये गुण बहुत अच्छे होंगे। सूर्य यहां पे बैठने के बाद एक मैं और बता देता हूं आपको, ये सूर्य पिता का कारक है, ये भाव तीसरा छोटे भाई बहनों का भाव माना गया है। तो यहां पे सूर्य अपने छोटे भाई बहनों को पिता की तरह प्यार करने वाला होगा, जिंदगी भर उनको सेटल कराने में लगा देगा। जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो एज ए फादर की तरह लेगा। आप भी देख सकते हैं, अगर आपकी kundli में सूर्य है और आपके छोटे भाई हैं तो आप अपने छोटे भाई को पिता के समान प्यार करने वाले बनेंगे। जातक पराक्रमी होगा और मानसिक संतुलन जातक का बहुत अच्छा होगा। सूर्य यहां पे बैठने के बाद अपनी दृष्टि दे रहे हैं भाग्य भाव पे, तो सूर्य की दशा अंतर्दशा में जातक को पराक्रम, परिश्रम तो जरूर करना पड़ेगा, पर यहां पे मंगल और तीसरे भाव के स्वामी अगर अच्छे हुए तो जातक को भाग्य का साथ जरूर मिलेगा। भाग्य का साथ गवर्नमेंट, गवर्नमेंट महकमे में अच्छा, गवर्नमेंट नौकरी में अच्छा, पैतृक संपत्ति का सुख, भाग्य का सुख, पिता के साथ लाभ, व्यापार की दृष्टि से अच्छा। तो इस भाव में बैठने के बाद सूर्यदेव ये सब चीजें दिखाता है। तो दोस्तों, मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक करना, मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।